दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जो है U.P. Board के क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के कॉमर्स सब्जेक्ट के बारे में जानेंगे। यहाँ पे जो है एलेवेंथ के कॉमर्स में एलेवेंथ के कॉमर्स में कौन कौन से सब्जेक्ट हम लोग को पढ़ना होता है और ट्वेल्थ के कॉमर्स में कौन कौन से सब्जेक्ट हम लोग को पढ़ना होता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। यहाँ पे पाँच मिनट में हम लोग इस वीडियो को अच्छे से ख़त्म करने वाले हैं और पाँच मिनट में आपको काफ़ी अच्छे से समझा भी देंगे कि क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं कॉमर्स स्ट्रीम में। तो यहाँ पे हम लोग जो है एक टेबल बनाए हुए हैं, यहाँ पे एक सब्जेक्ट है, बुक है कि आखिर कितने बुक पढ़ने होते हैं, उसके बाद बुक का यहाँ पे मार्क्स लिखा हुआ कि किस बुक से कितना मार्क्स का क्वेश्चन आपके Board के एग्जाम में आती है। मोस्टली जो स्टूडेंट होते हैं क्लास टेंथ पास करने के बाद उनके मन में एक डाउट होता है कि आखिर क्लास इलेवेंथ में क्या आने वाला है कॉमर्स में, तो उसके बारे में आप लोग आज के इस वीडियो में काफ़ी अच्छे से आपको जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे हम लोग देखते हैं सबसे पहला जो है, अगर आप कॉमर्स पढ़ रहे हैं तो मैक श्योर कि आपको पता होना चाहिए कि आखिर अकाउंट क्या होता है। पहला जो सब्जेक्ट है वो है अकाउंट, जिसका नाम है बही खाता तथा लेखांकन, जिसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं book keeping and accounting. Book keeping and accounting, बही खाता तथा लेखांकन। ये जो है कॉमर्स का सबसे मेन पेपर होता है, मतलब जिसको अगर हम लोग डिफ़िकल्ट भी कहते हैं, इंपॉर्टेंट भी कहते हैं, यूज़फुल पेपर भी कह सकते हैं। ये जो है मतलब मिला जुला के अगर बात करें तो मेन बॉडी जो है कॉमर्स का यही सब्जेक्ट है, बही खाता तथा लेखांकन, बुक कीपिंग एंड अकाउंटिंग, जिसके लिए आपको सौ मार्क्स Board एग्जाम में मिलते हैं। सो मैक श्योर कि आपको अकाउंट में काफ़ी इंटरेस्ट लाना होगा और इंटरेस्ट के साथ पढ़ना होगा। दूसरा पेपर हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे क्या है दूसरा पेपर, व्यापारिक संगठन एवं पत्र व्यवहार, business organisation and official correspondence. तो यहाँ पे जो है सौ मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा और इसमें जो है यहाँ पे एक ही बुक रहती है और इसमें भी एक ही बुक। अगर हम लोग बात करें अकाउंट के बाद, अकाउंट के बाद क्या आती है, बिजनेस स्टडी, जिसको हम लोग यहाँ पे जो है नाम चेंज है बस। अगर हम लोग बात करें U.P. Board का, हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं ना U.P. Board का, ऐसे ही हर Board के लिए अलग-अलग होता है। जैसे हम लोग बिहार Board की अगर बात करते हैं, बिहार Board कॉमर्स में, तो देखिए यार यहाँ पे जो है नाम बात करें तो यहाँ पे अकाउंट ही नाम है, बिजनेस स्टडी नाम है, तो देखिए वहाँ भी सेम ही है, सौ मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है अकाउंट से और यहाँ पे सौ मार्क्स का क्वेश्चन ही बिजनेस स्टडी से भी पूछा जाता है। तो ऐसा है। अब हम ही अभी जो हम लोग U.P. Board के बारे में देख रहे हैं ना, तो यहाँ पे जो बुक का बस नाम चेंज है, बुक का नाम चेंज है, बाकी यहाँ पे चैप्टर सेम ही रहते हैं। सौ मार्क्स का क्वेश्चन इससे भी पूछा जाता है, बिजनेस स्टडी से भी सौ मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसका नाम है व्यापारिक संगठन एवं पत्र व्यवहार, business organisation and official correspondence. तो यहाँ पे जो है पहला पेपर अकाउंट के बाद अगर हम लोग बात करें इंपॉर्टेंट पेपर कौन सा होता है, जो कि अगर हम लोग जानते हैं, जानना ही पड़ेगा अगर हम लोग कॉमर्स पढ़ रहे हैं तो, क्योंकि काफ़ी ही आगे हम लोग को इससे काम आने वाली है। तो ये पेपर मैक्सियोर आप लोग काफ़ी इंटरेस्ट के साथ पढ़िए, business organisation and official correspondence, सौ मार्क्स का क्वेश्चन आती है इससे। और अगला पेपर हम लोग अगर बात करें तो अगला पेपर है हिंदी, आ, हिंदी और अगला पेपर है इंग्लिश, जिसमें आपको चार चार बुक पढ़ने होते हैं। यानी इसमें क्या है ना, गद्यखंड, पदखंड ये सब मिला के हो जाती है। अगर हम लोग बात करें तो टोटल एक ही वीडियो अगर हम एक ही बुक आती है मिला जुला के, बस वही है पार्ट बाय पार्ट में कर दिया है तो चार बुक हो जाती है, वही बात इसमें भी अप्लाई होती है। यहाँ पे जो टोटल पाँच पेपर आती है और पाँच सौ मार्क्स का एग्जाम होता है। सो अभी जो है यहाँ पे सौ मार्क्स का आपको चूज़ करना होगा कि आगे आगे जो है आप लोग इकोनॉमिक्स चूज़ करते हैं या फिर क्या चूज़ करते हैं। अब देखिए ऑप्शनल में क्या आती है, ऑप्शनल पेपर की हम लोग बात करते हैं मुद्रा एवं बैंकिंग, जिसको हम लोग मनी एंड बैंकिंग कहते हैं। सौ मार्क्स का क्वेश्चन इससे भी पूछा जाता है। वाणिज्य गणित जिसको हम लोग कमर्शियल मैथ कहते हैं, बिजनेस मैथ कहते हैं, उससे भी सौ मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। घबराइए मत, कंप्यूटर यहाँ पे क्या है, इससे भी सौ मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। इनमें से कोई एक ही आपको चूज़ करना है यहाँ पे, क्योंकि पाँच सौ मार्क्स का पेपर होता है। तो ये पहला जो हो गई हमारे यहाँ पे अकाउंट हो गया, सौ मार्क्स हो गया, यहाँ पे सौ मार्क्स। बिजनेस स्टडी जो हो गया, इससे भी हम लोग का सौ मार्क्स हो गया। उसके बाद जो है यहाँ पे हिंदी हो गई, इंग्लिश हो गई, फिर उसके बाद हम लोग को एक कोई चूज़ कर लेना होगा, बिजनेस मैथ, इकोनॉमिक्स या फिर यहाँ पे मनी एंड बैंकिंग, कोई एक चूज़ कर लेना होगा। तो ये जो है यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर लिए। अब उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि हम लोग आखिर तैयारी कैसे करें। और देखो यार, क्लास एलेवेंथ अगर बात करें, एलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का सिलेबस बिल्कुल सेम है। जो अभी आपको क्लास एलेवेंथ के बारे में बताया, सेम सिलेबस क्लास ट्वेल्थ में भी है, कोई चेंजेस नहीं है।